मेरे प्यारे दोस्तों, माय डियर स्टूडेंट्स, आज हमारे साथ B Singh Sir हैं। Welcome sir, founder and director of Made Easy, Next IAS and meniit.
Thank you Amit.
Sir ने अभी कुछ दिन पहले, हार्डली एक से दो दिन पहले, एक फेसबुक में पोस्ट डाला था, योर ड्रीम माई सपोर्ट। तो आज हम लोग कुछ पूछने जा रहे हैं सर से, कुछ एक क्वेश्चंस हैं, बिकॉज लगातार स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे हैं and being as a faculty member मुझे भी कुछ बच्चों ने अप्रोच किया, अलग-अलग फैकल्टी मेंबर्स को बच्चों के मैसेज आ रहे हैं और उनकी कुछ क्वेरीज हैं, तो और वो सारी क्वेरीज आज हम लोग वन बाय वन सर से वन टू वन क्लियर कर लेंगे, बिकॉज सर का जो इनिशिएटिव है, सबसे पहले सर हम लोग ये जानना चाहते हैं, सर ये सहयोग इनिशिएटिव क्या है sir?
अमित, ये सहयोग जैसा इसका नाम है, ये ऐसा ही इनिशिएटिव है कि जो बच्चे जिनके पेरेंट्स नहीं रहे, आप ऐसा कह लीजिए कि जो अनाथ हैं और वो पढ़ना चाहते हैं और वो यूपीएससी की, GATE की, इंजीनियरिंग सर्विस, सिविल सर्विस या IIT-JEE या NEET की तैयारी करना चाहते हैं, तो ऐसे बच्चे जो ईगर तो हैं लेकिन इकोनॉमिकली वो इनकैपेबल हैं या, या इकोनॉमिकली नहीं कर सकते, तो ऐसे बच्चों को तैयारी कराने की जिम्मेदारी मैंने ली है।
Yes sir, right sir, yes sir, yes sir,
तो ये मेरा पर्सनल इनिशिएटिव है, ये made easy या Next IAS का इनिशिएटिव नहीं है।
yes sir,
और मैं ये ऐसा नहीं कि पहली बार ऐसा कर रहा हूँ, पह-, मैंने पहली बार स्टार्ट किया कोविड ईयर में 2020 में, और जिनके, अ, पेरेंट्स की डेथ हुई थी कोविड की वजह से, तो ऐसे बच्चों को हमने फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया था।
correct sir, yes sir,
तो इस बार फिर लास्ट ईयर भी करा, उसके पहले भी करा, तो मैंने इसको कंटिन्यू करा पिछले 4 सालों से। और इसका मेन उद्देश्य यही है कि उन बच्चे, उन बच्चों का क्या जिनका कोई नहीं है।
yes sir,
हम इस प्रोफेशन में हैं और हम फीस लेना हमारी मजबूरी है, और हम फीस नहीं लेंगे तो संस्था को कैसे चलाएंगे, उसकी क्वालिटी को कैसे मेंटेन करेंगे। लेकिन उसी बीच में हमारी ये भी जिन-, जिम्मेदारी है कि जो सोसाइटी में वंचित लोग हैं, स्पेशली जिनको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि मैं उनका गार्जियन हूँ और मैं उनको पढ़ाऊँगा और एक भी उनको पैसा नहीं लगेगा।
कोई नहीं, correct,
और ऐसे बच्चों को अप्लाई करना है Next IAS या made easy या meniit, हमारी ये 3 संस्थाएं हैं।
yes sir, yes sir,
तो सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी करना है तो Next IAS की वेबसाइट में जाकर के वो अप्लाई कर दें, या, अम, Next IAS made easy के जो टेलीग्राम चैनल है उसमें भी ये लिंक है, क्यूआर कोड को स्कैन करके अप्लाई कर सकते हैं।
correct, yes sir, yes sir, yes sir,
5 जुलाई 2024, मतलब अभी टाइम है, सफिशिएंट टाइम है, उसके पहले ये अप्लाई कर सकते हैं।
yes sir, yes sir,
और जिन बच्चों के पेरेंट्स नहीं हैं उनको हम फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाएंगे और ये क्लासेस उनको उसी लेवल की क्लासेस होंगी जैसे जिनकी पूरी फीस लेके क्लासेस होती है। ये, ये मैं मानता हूँ कि उनका गार्जियन मैं हूँ।
बहुत बढ़िया सर, यस सर।
This is very noble thinking sir, बहुत ही आइडियल, नोबल, क्या कहें इसके लिए, मतलब शब्द भी थोड़े कम पड़ रहे हैं, बट बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है और काफ़ी समय से made easy में चलता हुआ आ रहा है। कोरोना के टाइम में जैसा सर आपने एड्रेस किया स्टार्ट हुआ और अभी तक ये कंटिन्यू है। सर इसके लिए इकोनॉमिकल बैकग्राउंड क्राइटेरिया भी कुछ है?
जैसा मैंने बताया कि अगर दोनों पेरेंट्स नहीं हैं तो फिर उसमें इकोनॉमिकल क्राइटेरिया नहीं है, क्योंकि अब वो तो अनाथ है, अब तो इकोनॉमी की तो कोई बात ही नहीं आती जब अर्निंग वाला कोई मेंबर ही नहीं बचा फैमिली में, तो वो सारे लोग एलिजिबल हैं।
यस सर। अनाथ है। यस सर। यस सर। नहीं बचा जी।
इसके लिए कोई टेस्ट नहीं है, उनको सिर्फ डॉक्यूमेंट्स देना है कि मदर और फादर की डेथ हो चुकी है, उनका डेथ सर्टिफिकेट उनको अपलोड करना है और अपना ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट देना है कि उनको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, या वो फाइनल ईयर में हो तो वो ले सकते हैं, थर्ड ईयर में हो तो ले सकते हैं।
ओके, करेक्ट सर, राइट सर।
तो ये उनके लिए है।
सर इसमें एक क्वेश्चन ये भी है, व्हाट डॉक्यूमेंट्स आर रिक्वायर्ड, कैसे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, तो आपने बता ही दिया, बता दिया ये चीज़, तो लास्ट डेट भी सर ने एड्रेस कर दी है।
बता दिया मैंने। हम्म।
अच्छा सर, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो रिपीटेडली स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं और हम लोग भी नहीं बता पा रहे हैं because you are the best source sir, आप जो बताएंगे सर, ये क्या सिर्फ ऑनलाइन स्टूडेंट्स के लिए या ऑफलाइन स्टूडेंट्स के लिए है या ऑनलाइन वाले भी कर सकते हैं?
अमित देखो, मेरा मानना है कि जब बात आती है लर्निंग की, तो लर्निंग का मतलब है रिजल्ट।
यस सर,
हम चाहते हैं कि ऐसे बच्चे, ऐसा नहीं कि सिर्फ पढ़ा दें हम उनको, लेकिन उनका एग्ज़ाम क्रैक हो या ना हो वो सफिशिएंट नहीं है।
करेक्ट, यस,
तो इसलिए मेरा मानना है कि उन बच्चों को पढ़ाना है, उनको इमोशनली स्ट्रॉन्ग करना है और साथ ही साथ उनको मेंटर भी करना है।
यस सर,
और ये तभी हो पाएगा जब वो क्लास में आके बच्चा बैठेगा।
यस सर,
अब अगर made easy में है तो made easy के बहुत सारे सेंटर्स हैं, दिल्ली है, भोपाल है, जयपुर है, हैदराबाद है, कलकत्ता है, तो पुणे है, तो यहाँ पर कहीं भी जा सकते हैं।
yes sir, यस सर,
सिविल सर्विसेज का बच्चा है वो, चाहे वो हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम हो, तो उसके लिए दिल्ली ऑप्शन है, जयपुर ऑप्शन है, प्रयागराज ऑप्शन है, तो वहाँ पर पढ़ सकते हैं।
correct sir, yes sir,
meniit, हाँ, NEET और IIT-JEE में अभी हमारी संस्था सिर्फ दिल्ली में है, तो वो दिल्ली में आके पढ़ सकते हैं।
right sir,
तो हम उनकी 100% फीस को वेव ऑफ करेंगे, किसी भी सेंटर में जाके पढ़ सकते हैं।
करेक्ट,
दूसरा जो आपने कहा कि ऑनलाइन क्यों नहीं या ऑनलाइन में क्यों नहीं, तो मैंने एक कारण बताया कि ऑफलाइन क्यों।
yes sir, यस,
दूसरा, ऑनलाइन में बहुत सारे ऐसे courses free of cost available है, बहुत सारे पायरेटेड कोर्सेज अवेलेबल है।
available है,
जो बच्चा ऑनलाइन पढ़ सकता है, पढ़ना चाहता है, उसके लिए बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, लेकिन जो बच्चा ऑफलाइन पढ़ सकता है उसको ऑफलाइन पढ़ना उसके लिए ऑप्शन नहीं है।
करेक्ट, नहीं
तो इसलिए मेरा फोकस पूरा ऑफलाइन पर है। तो ये, ये पूरी स्कीम ऑफलाइन के लिए है।
सर, बहुत अच्छी आपकी थिंकिंग और जो आपने जिस तरह से इसको एक्सप्लेन किया, आई थिंक सभी बच्चे इस बात को समझ भी गए होंगे कि ये स्कीम सिर्फ ऑफलाइन स्टूडेंट्स के लिए है। और सर कहीं ना कहीं मेरा भी ये मानना है कि ऑफलाइन बच्चा, जिनके वो स्टूडेंट जिनके दोनों पेरेंट्स नहीं हैं, वो जब ऑफलाइन आके फिजिकल मोड पे यहाँ पर पढ़ेगा तो वो डिफरेंट स्टूडेंट्स के साथ भी रहेगा। और सर टीचर्स के साथ भी वो एक कनेक्ट बना के रहेगा।
देखो, इसमें टीचर्स का सपोर्ट तो है ही, हम लोग भी मेंटर करते हैं।
Yes yes sir, yes sir,
बच्चा अपने उस दुखी इन्वायरमेंट से निकल के एक स्टूडेंट के इन्वायरमेंट में आ रहा है।
हाँ यस सर, थोड़ा भूलेगा वो।
हाँ, यहाँ पर ना उसको पढ़ना है तो अपने मेंटली अपने आप को प्रिपेयर भी करना है, तो वो, वो भी इम्पोर्टेंट है।
यस सर, करेक्ट। वो, वो उसके इमोशनल थिंकिंग को स्ट्रांग करेगा और कहीं ना कहीं रिजल्ट लाने में बहुत बड़ी हेल्प करेगा।
हाँ, देखो, मैंने तो ऐसा फील किया है कि कोविड के दौरान से ऑनलाइन बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा है, तो कुछ स्टूडेंट्स ऑनलाइन में अच्छा पढ़ जाते हैं, वो, वो सेल्फ डिसिप्लिन्ड है और सेल्फ डिसिप्लिन्ड है, वो मेहनत करके पढ़ जाते हैं।
Yes sir, okay sir, yes sir,
लेकिन जो एवरेज बच्चा है, जो सेल्फ डिसिप्लिन नहीं है, तो उसको एक क्लास का डिसिप्लिन चाहिए और वो डिसिप्लिन देना जरूरी होता है।
yes sir, correct,
खास करके जो इमोशनली बच्चा है, स्ट्रांग नहीं है, जो इस तरह की धक्के खा चुका है, उसके पेरेंट्स की डेथ हो चुकी है, वो बच्चा उसको सपोर्ट चाहिए।
yes sir, सपोर्ट चाहिए, बिल्कुल सही। सर एक क्वेश्चन और आता है इसमें कि is it only for IES engineering services examination and GATE या अदर एग्जाम्स के लिए भी ये स्कीम है?
तो मैंने आप बिगिनिंग में भी बताया कि अगर सिविल सर्विस की तैयारी करना है तो Next IAS है, चाहे आप हिंदी माध्यम में कर लीजिए या इंग्लिश मीडियम में कर लीजिए, दिल्ली में कर लीजिए, जयपुर में कर लीजिए, प्रयागराज में कर लीजिए, भोपाल में कर लीजिए।
ऑलरेडी हाँ बताया भी आपने, तो भी है। यस सर, राइट सर,
अगर आप इंजीनियर हैं तो GATE की तैयारी कर लीजिए, IES की तैयारी कर लीजिए, वो ऑप्शंस हैं। अगर आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड, इलेवेंथ, टेंथ में हैं तो आप NEET और JEE की तैयारी कर लीजिए। तो मेजरली सारे सेक्शंस हमने कवर कर दीजिए।
कवर किए हुए हैं। यस सर। सर एक लास्ट क्वेश्चन और है, इसका भी आंसर मिल जाएगा। Sir is it only for this year और नेक्स्ट ईयर ऑल्सो?
देखिए अमित, मैंने आपको बताया कि ये हमने कोविड के टाइम से स्टार्ट किया था और ईश्वर ने हमें इतना सक्षम बनाया कि हम लोगों की सेवा कर पाए और वो भाव पैदा हो पाया।
और तब से चल रहा है sir. Yes sir, yes sir,
तो ईश्वर से बस मेरी एक ही ईश्वर से प्रार्थना है कि हम लोगों को वो इतना सक्षम बनाए रखें कि हम इस तरह के स्टूडेंट्स और अपने समाज और सोसाइटी के लिए, देश के लिए कुछ कर पाएँ।
yes sir,
तो ये मेरा कंटिन्यू रहेगा। और कोविड के टाइम से ये पाँचवा साल है इस बार, चौथा, चार साल, चौथा, मतलब ये this will be the fourth session.
yes sir.
तो हर साल हम कर रहे हैं और आगे भी कंटिन्यू करने की पूरी इच्छा है, उसको पूरी कमिटमेंट के साथ करेंगे।
तो सर हम लोग अब इसको नोबल इनिशिएटिव नहीं बोलेंगे, नोबल कंटिन्यूएशन बोलेंगे, क्योंकि ये नोबल इनिशिएटिव तो दोस्तों कोविड के टाइम से ही स्टार्ट हो चुका है और तब से सर कर रहे हैं और आगे।
बिल्कुल बोलेंगे। और मैंने एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि मैंने अपने ग्रुप में, आप लोग, आपको भी पता है कि अपने ग्रुप में सभी टीचर्स से भी मैंने रिक्वेस्ट किया है कि आप लोग भी आएँ और आप भी अपने एक दो क्लास, चार क्लास आप डोनेट करिए और हम ऐसे बच्चों को हम आगे चल के हम सौ नहीं हज़ार पढ़ा पाएँ और सब मिल करके हम कर भी सकते हैं, तो हम सब करेंगे।
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, बहुत बहुत अच्छी। यस सर, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही सर, कर सकते हैं sir. Yes sir,
और जिस तरह से मुझे याद है कि जब कश्मीर में फ्लड आई थी तो कैसे हमारे सारे टीचर्स ने, आप लोगों ने कंट्रीब्यूट करा था।
yes sir, सबने, सब लोग, yes sir,
जब उत्तराखंड में फ्लड आई उस समय करा, जब भुज में जब अर्थक्वेक आया था तो सारे टीचर्स ने मिलकर के करा, क्लासेस डोनेट की। और इन जन इसके अलावा जब कोविड में जब हमने डिस्ट्रीब्यूट किए ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर और फूड पैकेट्स, उस समय सारे लोगों ने किए।
correct sir, yes sir,
तो ये made easy में जो टीचर्स और मैनेजमेंट का जो एक कॉम्बिनेशन है ना, ये बड़ा यूनिक है और बहुत ही एक फैमिलीनेस है यहाँ पर।
yes sir, यस सर, इसीलिए हम लोग सर made easy फैमिली बोलते हैं।
मैं हमेशा स्टूडेंट से बोलता हूँ कि जब आपका कोई स्पेशल डे हो, जैसे बर्थडे है या एनिवर्सरी है, तो आप उस दिन एक पौधा लगाइए।
Yes sir, correct,
और सिर्फ ऐसा नहीं कि पौधा लगा दिया, उसको बड़ा करने के लिए टेक केयर करिए।
yes sir, take care भी करिए। हाँ,
और एक से ज़्यादा लगा सकते हैं तो बहुत ही अच्छा।
तो बहुत अच्छी बात है।
अगर मान लीजिए आप हॉस्टल में रहते हैं, फ्लैट में रहते हैं, जहाँ पर पौधा लगाने की जगह नहीं है, आप एक गमले में लगा दीजिए।
Yes sir, correct,
जब वो पौधा बड़ा हो जाए उस गमले को आप ना किसी पार्क में लगा दीजिए। तो ये हमने करा ईच वन प्लांट वन।
correct sir,
और इस मुहिम के थ्रू आपको याद होगा कि हमने अरावली हिल्स के किनारे, बनवाड़ी के किनारे किनारे और यहाँ गुड़गांव में सैकड़ों पेड़ लगा दिए और बंजर ज़मीन थी और एकदम हरी भरी हो गई।
पूरी सर, हाँ बंदवारी, यस सर, यस सर, हरियाली हरियाली हो गई।
अब वहाँ जब जाते हैं हम लोग तो वहाँ बर्ड्स अट्रैक्ट होती हैं, बहुत सारी बर्ड्स, और लोग वहाँ घूमने आने लगे और इस तरह से। इसी तरह एक मेरा आप लोगों से भी सबसे अपील है सभी स्टूडेंट से, वो है each one teach one. Each one teach one का मतलब है कि आप भी किसी एक स्टूडेंट की हेल्प कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं फाइनेंशियल हेल्प करो, आप किसी को पढ़ा सकते हो, गांव में किसी को पढ़ा सकते हो, किसी भी लेवल पे पढ़ा सकते हो।
यस, किसी भी लेवल पे नीडी बनो, किसी भी लेवल पे कोई नीडी हो, आप उसकी हेल्प कर सकते हो, उसको उसके फाइनल गोल डेस्टिनेशन तक पहुंचाने में आपका एक बहुत बड़ा योगदान रहे तो मतलब the same thing, the same chain chain reaction will propagate.
हम्म, हम्म, योगदान हो सकता है, Right.
Yes,
देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा सोचते होंगे कि made easy में फीस लगती है, Next IAS में इतनी सारी फीस लगती है। फीस हम लेते हैं और हम लेना हमारी मजबूरी है, और उसका कारण यह है कि हम कहीं और से ना तो हमारा कोई फंडिंग मैकेनिज्म है।
correct sir,
आ, इस कोविड पीरियड के टाइम में, लॉकडाउन के टाइम में हमारे पास भी बहुत ऑफर्स आए कि आप made easy में इन्वेस्टमेंट ले लो और इसमें फंडिंग ले लो, और जिन जिन ने फंडिंग ली थी आज वो संस्थाएं बंद हो गई, उन्होंने रॉन्ग प्रैक्टिसेस अपनाई।
yes sir, बंद हो गई, बंद हो गई। यस सर,
लेकिन इस संस्था को चलाए रखने के लिए जितने एम्प्लॉय यहाँ थे उनको सैलरी भी जानी है, बुक्स भी जानी है, स्टूडेंट का सपोर्ट भी जाना है।
कंजर्व रखना है।
आपको याद होगा कोविड में हमने ऑनलाइन सपोर्ट दिया और फिर सब बच्चों को ऑप्शन दिया था कि अगर आप क्लास में आना चाहते हैं तो फिर आ जाइए, आ सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट।
यस सर, यस सर, तो अगले साल आ सकते हैं, आ सकते हैं, करेक्ट सर।
उन बच्चों को फिर हमने लगातार दो साल तक सपोर्ट किया। तो, तो इस वजह से
सर आज भी आप सर जिन बच्चों जिन बच्चों के कोर्सेज को छूट जाते हैं, आज भी सर उनको उनको आप नेक्स्ट ईयर बोल देते हैं कि आप थ्री थ्री फोर फोर कोर्सेज कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल कि जो कोर्स आपका छूट गया, आप नहीं कर पाए थे क्लास, आके आप दोबारा कर लीजिए।
Yes sir, yes sir, correct.
और वो सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट आप करते हैं तो हम उसमें कोई फीस लेते नहीं हैं।
तो सर इस तरह की जो अपॉर्चुनिटी है वो एक ऑर्गेनिक इंस्टीट्यूशन में ही पॉसिबल है।
हाँ, इसीलिए हमें फीस लेनी पड़ती है। और फिर देखिए, आपने यहाँ बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जिन्होंने सिविल इंजीनियरिंग सर्विस और सिविल सर्विसेज से रिजाइन कर दिया, उनकी रोजी रोटी सब इसी पर डिपेंडेंट है।
यस सर, डिजाइन किया, correct sir,
और ये संस्था ऐसी है जो क्वालिटी, मतलब हम कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे किसी भी फील्ड में कि टीचिंग क्वालिटी ठीक नहीं है या कंटेंट क्वालिटी ठीक नहीं है या मटेरियल क्वालिटी ठीक नहीं है, तो उसको मेंटेन करने के लिए फीस लेना हमारी मजबूरी है।
right sir, yes.
तो फीस हम लोग लेते हैं, लेकिन उसके एवज में जो बेस्ट पॉसिबल गाइडेंस, सपोर्ट और टीचिंग दे सकते हैं, that is our efforts.
वो सर हमारा रिजल्ट बताता है, हर साल का हमारा रिजल्ट बताता है।
Yes, या
तो दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा, आपके सारे क्वेश्चंस जो हम इनडायरेक्टली हम लोगों के पास आ रहे थे उन सभी क्वेश्चंस के आंसर सर ने, चेयरमैन सर ने कर दिए हैं। And sir very very nice interaction in this video.
thank you. देखिए, जो बच्चे हैं, हम मान के चलते हैं कि ये हमारे बच्चे हैं, हज़ारों किलोमीटर दूर से ये दिल्ली आते हैं या दूसरे सेंटर में आते हैं, पढ़ते हैं, वहाँ उनके पेरेंट्स नहीं होते। लेकिन आप सबसे मेरा ये अपील है कि आप ये मान के चलिए कि आपके पेरेंट्स यहाँ ज़रूर नहीं हैं, लेकिन हम आपके पेरेंट्स की पूरी भूमिका निभाने की कोशिश करेंगे, आपको पूरा सपोर्ट करेंगे। Thank you.
And thank you sir, and once again salute to you, your thinking, your vision and the propagation with a huge energy with this institute.
जय हिंद।
We all work as our captain, captaincy under the captaincy of B Singh sir. Thank you so much sir.
Thank you so much. Thank you. जय हिंद।
जय हिंद।